Welcome back once again friend हमारे इस प्यारे से प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है Trishant Academy. और दोस्तों, मैं आज आपका मिश्रा सर लेके आया हूँ इस पेंडेमिक का one of the most burning topic. जी हाँ, आज है आपके सामने अप्रैल 30 2021 तारीख और आज का one of the most burning topic है दोस्तों, break in the life of TV anchor. जी हाँ, हम सबको, हम सारे देशवासियों को जो ब्रेकिंग न्यूज़ देते थे और जो एकदम ताज़े से ताज़े खबर देते थे हम सबको, हम सारे देशवासियों को, आज वो टीवी एंकर, उनका आज निधन हो गया है। जी हाँ, जैसे आपने फ़ोटो देखा है, वो one of the most popular TV anchor Rohit Sardana passed away. जी हाँ, अप्रैल 30 2021। जी हाँ, आज शुक्रवार के दिन रोहित सरदाना जी का निधन हो गया है। दोस्तों, पहले मैं बता दूं आपको कि रोहित सरदाना जी हैं कौन। Sardana joined had joined Aaj Tak in 2017 after he left Zee News. बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हुई थी इनके लाइफ में, उन्होंने फिर जी न्यूज़ को स्किप किया, छोड़ा, फिर 2017 में उन्होंने आज तक ज्वाइन किया। लोग दो सरदाना को जानते हैं कैसे कि he host the Dangal, a debate show on Aaj Tak. और आगे भी बहुत सारी बातें होंगी, उन्होंने ताल ठोक के भी एक शो किया था जी न्यूज़ पे। लेकिन दोस्तों, क्या रीज़न हुआ इनकी लाइफ ऐसे एंड हुई? दोस्तों, हम जान सकते हैं कि Rohit Sardana, well known TV anchor, passed away on Friday, जैसे कि मैंने आपको बताया था। He reportedly die of the heart attack. He had also tested positive for the Covid रफली अ वीक बिफोर डायग्नोसिस। जी हाँ, एक ही हफ्ते पहले कोविड पॉजिटिव वो टेस्ट पॉजिटिव हुआ था उनका और फिर उनकी आज के दिन डेथ हुई है। The untimely death of Sardana came as a major shock to the media community at large. जी हाँ, पूरे मीडिया में एक हलचल सी मच गई है। लेकिन क्या हम उनके बारे में कुछ और जान सकते हैं? क्योंकि बहुत सारे ऐसे होंगे जिनको इनकी ब्रीफ स्टडी नहीं पता होगी। तो सरदाना हैज़ ज्वाइन आज तक 2017, जैसे कि मैंने आपको बताया था, और वो हिंदी एंकर में one of the most popular हैं। दोस्तों, Sardana as a recipient of the 2018 Ganesh Vidyarthi Puraskar award भी इनको एक रेसिपेंट के तौर पे थे ये, और he was among the most popular face of TV news journalism in India के तौर पे इनको देखा गया है, बहुत ही मोस्ट पॉपुलर हैं। दोस्तों, Sardana was the host of Dangal, a debate show on Aaj Tak, जैसे कि मैंने आपको बताया था। और इससे पहले वो जी न्यूज़ पे दोस्तों ताल ठोक के जो एक बहुत ही पॉपुलर टीवी शो आता था, न्यूज़ शो आता था, उसमें ये एक as a popular debate show के एंकर भी रह चुके हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जब इनकी ये सूचना मिली तो बहुत सारे बड़े-बड़े लोगों ने इनको श्रद्धांजलि, जैसे नरेंद्र मोदी, उन्होंने लिखा कि Rohit Sardana left us too soon, full of energy, passionate about Indians progress and a kind of hearted soul. Rohit will be missed by many people. His untimely dismay Has left a huge void in a media world. दोस्तों, ऐसे ही हमारे सामने अमित शाह जो कि होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी लिखा कि pain to the learn about Shri Rohit Sardana ji's unitly demise. In him the nation has lost a brave journalist who always stood up for unbiased and fair reporting. May God give his family the strength to bear this tragic loss. My deepest concern about him. दोस्तों, सुधीर चौधरी जो कि आप जानते हैं कि जी न्यूज़ के एक बहुत बड़े एंकर हैं, उन्होंने ही सबसे पहले ये हम सारे देशवासियों को ये ट्विटर पे ये बताया कि मेरे जो पहले दोस्त रह चुके उन्होंने फ़ोन पे उन्होंने इनको बताया, फिर उनके बाद इन्होंने इस ट्विटर पे लिख के ये सबको जानकारियाँ दी हैं और इसका बहुत ही दुख व्यक्त किया है। दोस्तों, इसके साथ ही हमारे प्रेसिडेंट ऑफ द इंडिया जो आप जानते हैं, उन्होंने भी इसको इनके बारे में अपनी श्रद्धांजलि दी है कि लोकप्रिय न्यूज़ एंकर तथा वरिष्ठ पत्रकार रोहित सरदाना के निधन का समाचार अत्यंत दुखद है। इनका असामयिक निधन पत्रकारिता जगत के लिए बहुत बड़ी एक चुनौती होगी। दोस्तों, इसके साथ ही साथ सुभाष चंद्र जो थे, उन्होंने भी रोहित सरदाना जी के बारे में अपनी एक श्रद्धांजलि दी है और उन्होंने भी लिखा है कि ये बहुत ही दुखद एक घटना घटी है हमारे इस पूरे पत्रकारिता के एक पूरे जगत में। उन्होंने इसके बारे में लिखा कि हम बहुत मिस करेंगे। दोस्तों, इसके साथ ही साथ अरविंद केजरीवाल, उन्होंने भी लिखा है कि वरिष्ठ टीवी पत्रकार रोहित सरदाना जी की निधन की दुखद खबर जो इनको मिली है, ईश्वर इनकी आत्मा को अपने चरणों में स्थान दे और परिवार को ये दुख सहने का साहस दे। दोस्तों, ये सब लिखा है, अपने दुख को व्यक्त किया है। और साथ साथ योगी आदित्यनाथ जो उत्तर प्रदेश के सीएम हैं, उन्होंने लिखा है कि वरिष्ठ पत्रकार पत्रकार श्री रोहित सरदाना जी का निधन अत्यंत दुखद है। वह जनप्रिय पत्रिका के अप्रतिम हस्ताक्षर थे और उनको भगवान शांति थी। दोस्तों, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि जो रोहित सरदाना जी थे, वो जब से ये पेंडेमिक स्टार्ट हुआ था, उन्होंने ये पूरे व्यूअर्स के लिए, पूरे इस इंडिया क्या पूरे वर्ल्ड के लिए उन्होंने ये बताया था कि प्लीज़ आप लोग एक मेरी रिक्वेस्ट रखिएगा कि क्या पहला स्टे इनसाइड द होम, घर में रहिए, बाहर मत जाइए और अपने आप को स्वस्थ रखिए, मास्क पहनते रहिए, वियर द मास्क और social distancing of the two feet. आप एग्री करिए इस चीज़ को कि ये सारी चीज़ें आपके लिए अच्छी और साथ साथ में हैंड वॉशिंग और सैनिटाइजिंग भी करते रहिए। दोस्तों, इसी के साथ मैं भी आप सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि जितने भी व्यूवर्स हैं वो इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए अपने कलीग्स, अपने फैमिली मेम्बर, साथ ही साथ अपने सारे जानने वाले दोस्तों यारों को, ताकि उन सब तक ये खबर पहुंच सके। क्यों? क्योंकि ये पेंडेमिक ऐसा है, ये एक ये एक ऐसा दौर चल रहा है जब ये बीमारी न छोटे न बड़े न पैसे वाले न गरीब किसी को नहीं देख रही है, क्योंकि जो लापरवाही कर रहा है उसके साथ ये घटना घटित हो जा रही है। दोस्तों, एट लास्ट मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ अपने साथ प्रिकॉशन ज़रूर रखिए।